नमस्कार। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Krishi Samvad पर। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे गेहूं में सिंचाई करने की अवस्था क्या होती है। दोस्तों, गेहूं में सिंचाई करने की उचित अवस्था, उचित समय क्या है, यह आपकी खेत की नमी के ऊपर डिपेंड करती है। वैसे तो आप इक्कीस से पच्चीस दिनों के बीच सिंचाई कर दें तो उचित रहता है, नहीं तो इसमें जो गेहूं की जड़ें हैं वो विकसित नहीं हो पाती हैं। आप देख रहे हैं इस साइड से निकल रही है जड़ें, ये जड़ें कम निकलती हैं तो इसमें जो टिलरिंग होती है वो नहीं हो पाती है। देख सकते हैं अभी इसमें सीड लगा हुआ है और ये जो सीड वाला बीज है इसमें अलग से जड़ें निकली हैं। दोस्तों, अगर आप सिंचाई करते हैं तो इसमें कल्ले निकलेंगे, इसमें साइड साइड से कल्ले निकलेंगे। और अगर आप सिंचाई लेट कर देते हैं तो इसमें कल्ले नहीं निकलेंगे। और कल्ले नहीं निकलेंगे तो आप जानते ही रहे हैं कि उत्पादन कम हो जाएगा। देख सकते हैं आप, सिंचाई की उचित अवस्था यही है दोस्तों। अगर आप अपने खेत में देखिए, अगर नमी नहीं है तो आप सिंचाई कर दीजिए। देखिए, हमने हमारा गेहूं इक्कीस दिन का हो गया है और हमने सिंचाई कर दी है। और सिंचाई करने पर देख सकते हैं आप, गेहूं हरा हो जाता है और अच्छा ग्रोथ होने लगती है, इसमें अच्छी ग्रोथ होने लगती है। दोस्तों, अगर आपको कोई और जानकारी लेनी हो तो कमेंट कर जरूर करिए। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गेहूं से संबंधित। देख सकते हैं इसमें सिंचाई हो गई है और इसमें टिलरिंग अब होना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें एक रूट निकल रही है बड़ी वाली, ये सिंचाई करने के बाद ही निकलती है, जो बीच से निकलती है। अगर इसमें सिंचाई नहीं करने की तो ये रूट नहीं निकलती है और बहुत लेट निकलती है। और इसमें तो अगर लेट निकलेगी तो टिलरिंग नहीं हो पाएगी। देख सकते हैं सिंचाई करने से पौधा कितना अच्छा हो गया है। धन्यवाद दोस्तों।